क्षेत्र के मवासा गांव में चल रहे श्रीमद् भागवत कथा के पांचवें दिन की कथा में कथावाचक संत श्री बाल योगी जी महाराज ने बताया कि ज्ञानी और भक्त में कोई अंतर नहीं है। भगत ज्ञान ही नहीं कछु भेदा, अगुण सगुण नहीं कछु भेदा। भक्त और ज्ञानी दोनों ही भगवान के बालक हैं। भगवान कहते हैं, ज्ञानी मेरा बड़ा बालक है और भक्त मेरा छोटा बालक है, पर माता पिता को छोटा बालक ही प्यारा होता है। एक माँ अपनी संतान का जिस प्रकार ध्यान रखती है, उसी प्रकार परमात्मा अपने भक्त का ख्याल रखता है और एक ज्ञानी अपने ज्ञान से भगवान को प्राप्त करता है। पर आज लोग परमात्मा को निराकार और साकार मानने को लेकर आपस में झगड़ रहे हैं। नरकों की कथा सुनाते हुए बताया कि जो परमात्मा का नाम नहीं लेता वह नरकगामी होता है। जो माता पिता की सेवा नहीं करता वह नरकगामी ही होगा। और बताया कि नर ही नरक में जाता है, बाकी दूसरे जीव नरक में नहीं जाते हैं। बताया कि नारी अन्नपूर्णा होती है, वह कभी अपने लिए भोजन नहीं बनाती है। जब परिवार के लोगों के लिए भोजन बनाती है, उसमें से सबके बाद में खाती है। भगवान का नाम लेने से हमारे अंदर का पाप बाहर निकलता है, इसलिए कथा में हरि कीर्तन किया जाता है। इस अवसर पर सेवानिवृत्त थानेदार लक्ष्मण सिंह, रमेश मीणा, भारमल मीणा, अमरलाल मीणा, मीणा समाज के पूर्व अध्यक्ष गंगाराम मीणा, शंकरलाल मीणा, घनश्याम मीणा, बाबूलाल मीणा सहित बड़ी संख्या में महिला पुरुष मौजूद रहे। अकलेरा से हमारे संवाददाता योगेंद्र कुमार मीणा की रिपोर्ट।